नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज के इस वीडियो में हम reasoning के पार्ट टू को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम पार्ट वन डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हमने त्रिभुज, आयत, वर्ग और समांतर चतुर्भुज निकालना, साथ ही साथ क्लॉक को भी पढ़ा था। और ये पार्ट टू वीडियो है, इसमें हम uksssc exam से संबंधित reasoning के और क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और देखिए, इस वीडियो से मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप reasoning में एक्सपर्ट हो जाओगे, लेकिन ये जरूर हो जाएगा कि आपको कैसे क्वेश्चन आते हैं उसका थोड़ा पता चल जाएगा और कैसे उनको करते हैं थोड़ा मेथड आपको पता चल जाएगा। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम डाइस को देखेंगे। अब देखिए, डाइस दो प्रकार की होती है, आपको बताना चाहिए। एक होता है आपका मानक पासा, जिसे हम कहते हैं स्टैंडर्ड पासा। दूसरा आपका होता है सामान्य पासा, जिसको हम जनरल पासा कहते हैं, ठीक है, ऑर्डिनरी पासा भी कहते हैं। तो दूसरा आपका जनरल पासा होता है। अब इनको पहचानना आपको जरूरी है पहले, ठीक है, मानक पासा क्या है और जनरल पासा क्या है। देखिए, जनरल पासा की बात करें तो देखिए किसी भी डाइस में जो है छह फलक होते हैं और किन्हीं दो निकटवर्ती फलकों का योग अगर सात है तो वो क्या है, एक जनरल पासा है। ठीक है, यहाँ पर देखिए पांच और प्लस दो करेंगे तो सात हो रहा है, ये एक जनरल पासा है। ठीक है, और दूसरा होता है मानक पासा। मानक पासा में जो है आपको तीन फलक दिख रहे हैं, निकटवर्ती फलक हैं, इनका योग सात नहीं हो सकता। ठीक है, एक प्लस चार करेंगे तो पांच होगा, चार प्लस पांच करेंगे तो नौ होगा, एक प्लस पांच करेंगे तो छह होगा। तो इनका योग सात नहीं होना चाहिए निकटवर्ती फलकों का, जो आपको दिख रहे हैं वो फलकों का। ठीक है, तो उसको कहते हैं मानक पासा। लेकिन इनके विपरीत फलकों का योग जो है सात होगा। और मानक पासा बहुत कम पूछे जाते हैं, इससे क्वेश्चन बहुत कम आते हैं, ज्यादातर क्वेश्चन आपके जनरल पासे से आते हैं, जो सामान्य पासा होता है उससे आते हैं। तो मैंने आपको बताया कि इनके विपरीत फलकों का योग सात होता है, तो इसको निकालना भी ये होता है, जहां पर एक दिया है इसका विपरीत फलक का योग सात कब होगा, जब इसमें छह जोड़ेंगे, ठीक है, तब इसका सात होगा। चार है, चार के विपरीत फलक का योग सात कब होगा, जब इसमें तीन जोड़ेंगे, ठीक है। पांच है, इसके विपरीत फलक का योग सात कब होगा, जब इसमें दो जोड़ेंगे, तब ये सात हो गया। ठीक है, मतलब कि एक के विपरीत छह होगा, चार के विपरीत तीन होगा और पांच के विपरीत दो होगा। मानक पासा वही पासा होता है जिससे हम लूडो खेलते हैं। ठीक है, आपने लूडो खेला होगा लॉकडाउन में बहुत, ठीक है, ऑनलाइन ऑफलाइन। तो वही पासा मानक पासा होता है। उसमें देखिए हम जो एक होता है जिसको हम पौ कहते हैं, उसके विपरीत क्या होता है, छह होता है, तो वो मानक पासा है। ठीक है, अब हम बात करेंगे जनरल पासा की, जिससे क्वेश्चन बनते हैं। तो मैंने आपको बताया जनरल पासे के दो निकटवर्ती फलकों का योग जो है सात होता है। और जनरल पासे से भी दो तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक आपका बंद पासे से, दूसरा आपका ओपन डाइस से। ठीक है, तो ये पहला क्वेश्चन है आपका पासे का, ये जनरल पासे का क्वेश्चन है। ठीक है, जनरल पासे से ही क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं सामान्य पासे से। तो यहाँ पर देखिए आपको दो स्थितियां दी गई हैं एक पासे की, और यहाँ पर आपको फलक दिखाए गए हैं तीन तीन फलक। ठीक है, और आपसे पूछा है दो के विपरीत कौन सा आएगा। और एक और बात आपको पता होनी चाहिए, जो तीन आपको निकटवर्ती फलक दिख रही होंगी ये एक दूसरे के विपरीत नहीं हो सकती हैं। तीन के विपरीत पांच नहीं हो सकता है, पांच के विपरीत दो नहीं हो सकता है, और दो के विपरीत तीन नहीं हो सकता है। ठीक है, वैसे ही पांच के विपरीत छह नहीं हो सकता है, चार के विपरीत छह नहीं हो सकता है, चार के विपरीत पांच नहीं हो सकता है। तो आप इसको कैसे करेंगे, तो आपको इसमें क्या होता है, कॉमन दो नंबर लेने होते हैं। जैसे हमने पांच एक कॉमन नंबर है, इसको ले लिया, पांच ले लिया, इसको फिर क्लॉकवाइज घुमाना होता है। ठीक है, ये हम क्लॉकवाइज, क्लॉक ऐसी घूमती है घड़ी, ऐसे हमें घुमाना होता है। तो क्लॉकवाइज घूमेगा तो दो आएगा पहले, फिर तीन आएगा। ऐसे यहाँ पर भी करेंगे, छः आएगा, फिर चार आएगा, तो पाँच आ जाएगा, फिर छः आएगा, फिर आ जाएगा चार। अब जो आपका बन रहा है ये आपका आंसर होगा। अब जो देखिए तीन के विपरीत क्या आएगा, चार आएगा, दो के विपरीत क्या आएगा, छह आएगा। अब पांच के विपरीत क्या आएगा, जो बचा है, बचा क्या है, एक, तो मतलब पांच के विपरीत एक है, लेकिन पूछा आपसे क्वेश्चन में दो के विपरीत क्या आएगा, तो दो के विपरीत जो है छह आएगा, ठीक है, तो छह इसका सही जवाब हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको क्लॉकवाइज घुमा, घुमाना है दो फलकों को लेकर, दो सेम नंबर को लेकर, ठीक है। अब देखिए एक तीन, एक पासे की तीन स्थिति वाला देख लेते हैं। तो यहाँ पर तीन स्थितियां आपको दी गई हैं, ठीक है। तो इसमें कैसे करना है, तो वही रूल करना है जो हमने बताया था कि क्लॉकवाइज घुमाने वाला, दो सेम नंबर लेके। लेकिन अगर हम पहले और तीसरे वाले को देखें तो यहाँ पर तीन भी सेम है, यहाँ पर भी तीन है, यहाँ पर भी एक है, यहाँ पर भी एक है, तो इसको रहने देते हैं हम हम ले लेते हैं ये वाले को और ये वाले को, क्योंकि पांच यहाँ पर भी है और पांच यहाँ पर भी है, इससे हम चेक करते हैं। तो पांच लेंगे हम, इसके बाद हमने क्लॉकवाइज घुमाया, ऐसे घुमाएंगे, फिर ऐसे घुमाएंगे, ठीक है। तो चार आ जाएगा, फिर दो आ जाएगा, फिर इसको भी देखिए पांच के बाद यहाँ ऐसे घूमेगा, तीन आएगा, फिर एक आएगा, पांच के बाद आएगा तीन, फिर एक, ठीक है। तो आपको क्या पता चला, दो के विपरीत एक है, चार के विपरीत क्या है, तीन है, पांच के विपरीत क्या आएगा, जो बचा है, मतलब कि क्या बचा है, छह आएगा। तो पांच के विपरीत तो छह है, चार के विपरीत तीन है, तो पूछा आपसे तीन के विपरीत, तो तीन के विपरीत आपका चार होगा, दो के विपरीत आपका एक है, ठीक है। जो भी आपसे पूछा जाएगा पता चल जाएगा कि कौन सा किसके विपरीत है। और वो बात भी आपको ध्यान रखनी है, जो तीन आपको फलकें दिखाई जाती हैं ये एक दूसरे के विपरीत नहीं हो सकती। यहाँ पर भी आप देख लीजिए, तीन में देखिए एक और पाँच है, तो एक और पाँच इसके विपरीत नहीं है। चार में देखिए पाँच और दो है, तो पाँच और दो भी इसके विपरीत नहीं है, इसके विपरीत तीन है। और एक में देखिए छः और तीन है, तो एक के विपरीत दो है, छः और तीन नहीं है, ठीक है। तो आप उसको रीचेक भी कर सकते हैं इससे। तो इस प्रकार से आपको पासे वाले क्वेश्चन करने हैं और जनरली क्वेश्चन पूछे जाते हैं uksssc में, इससे ज़्यादा टफ नहीं पूछता है, या तो दो स्थिति वाला पूछ लेगा या तीन स्थिति वाला पूछ लेगा, ठीक है। और देखिए अगर एक ओपन डाइस अगर पूछ लेता है, ये पूछा तो नहीं गया है, अगर आने वाले एग्जाम में पूछ लेता है तो इसको कैसे करना है, तो देखिए इसको करने के लिए वो कॉन्सेप्ट आपको लगाना पड़ेगा कि जो निकट वाले फलक होते हैं वो जो है विपरीत नहीं हो सकते हैं, ठीक है। और इसमें हमें ऑल्टरनेटिव लेना होता है। ऑल्टरनेटिव मतलब क्या होता है, एक को छोड़ के एक, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले एफ से स्टार्ट करते हैं। एफ का ऑल्टरनेटिव क्या होगा, बी होगा, मतलब कि एफ के विपरीत जो होगा बी होगा। यहाँ से हमें पहले चेक कर लेना है, ठीक है। एफ के विपरीत ई क्यों नहीं है, ये तो इससे टच ही हो रहा है, ठीक है। ये इसका ऑल्टरनेटिव कैसे हो गया। अब ई का विपरीत क्या होगा, ई का विपरीत होगा सी, तो ई के विपरीत आएगा सी हमारा, ठीक है। और बचा क्या, ए के विपरीत डी, ए के विपरीत हमारा है डी। अब देखिए पहला वाला जो ऑप्शन आपको दिया है, मैंने आपको कहा था कि तीन जो आपको ये दिए रहेंगे ये निकटवर्ती होंगे लेकिन इसके विपरीत नहीं होंगे। तो यहाँ पर देखिए एफ भी है बी भी है, तो एफ बी के विपरीत कैसे हो जाएगा, हमें तो यहाँ पर पता है ना कि एफ के विपरीत जो है बी है, लेकिन यहाँ पर तो ये निकट दिखा रहा है, ये तो गलत है। मतलब कि कहने का मतलब ये है कि ये जो है एक ही स्थिति में जो है निकटवर्ती नहीं होंगे, और ये एक, एक ही उसमें नहीं होंगे, और ये एक ही उसमें नहीं होंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए एफ के निकटवर्ती डी और ई है, ठीक है। तो यहाँ पर बी नहीं है और ई का सी भी नहीं है और ए का डी भी नहीं है, तो मतलब कि यही इसका आंसर है, ठीक है। बाकी भी चेक कर लेते हैं, ई के साथ सी है तो ई के साथ सी तो नहीं हो सकता, ये गलत है।
डी के साथ ए है यहाँ पर, ये भी नहीं हो सकता, ये भी गलत है। तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब है। तो इस प्रकार से आपको पहले चेक कर लेना है अल्टरनेटिव लेके, उसके बाद आपको यहाँ पर चेक कर लेना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको ये ओपन डाइस को करना है। बढ़ते हैं आगे।
तो नेक्स्ट हमारा मिसिंग नंबर। तो देखिए मिसिंग नंबर से डेफिनेटली क्वेश्चन आता है uksssc में, हर एग्जाम में आता है क्वेश्चन। कई बार दो क्वेश्चन आ जाते हैं जिसमें से एक फॉर्मेट रहता है उसका ये बॉक्स वाला और दूसरा रहता है सीरीज वाला, ठीक है। तो ये मिसिंग नंबर वाले क्वेश्चन जरूर आने हैं और इनके लिए आपको देखिए सबसे पहले आपको स्क्वायर याद होनी चाहिए, आपको क्यूब याद होनी चाहिए और आपकी कैलकुलेशन थोड़ा बहुत ठीक ठाक होनी चाहिए। आपको सारे इसमें लॉजिक ट्राई करने होते हैं, लॉजिक आपको, और लॉजिक ट्राई करने के लिए देखिए आपके पास इनफ टाइम होता है। जैसे बाकी एग्जाम होता है रेलवे एसएससी में उसमें टाइम कम होता है, लेकिन आपके पास uksssc में टाइम होता है कि आप लॉजिक लगा के कर सकते हो इन क्वेश्चन को, ठीक है। जैसे दो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के मैंने लिए हैं, तो इनमें देखिए ये जो बॉक्सेस वाले क्वेश्चन आते हैं इसमें आपको जो सबसे बड़ी संख्या होती है उसको बनाना होता है छोटी संख्याओं से, ठीक है। और इनको बनाने के लिए आपको मल्टीप्लाई भी करना हो सकता है और इनको बनाने के लिए आप ये देख लीजिए ये कहीं आपका क्यूब तो नहीं है, कहीं स्क्वायर तो नहीं है, और अगर नहीं है तो आप मल्टीप्लाई करके चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए मल्टीप्लाई करने पर 9, 12 और 13 को मल्टीप्लाई करेंगे तीनों को तो आएगा 1404, ठीक है। 3 और 2 को मल्टीप्लाई करेंगे 6 आएगा, छह पंचे तीस, ठीक है। तो इसी प्रकार से यहाँ भी करेंगे, 7 और 9 को मल्टीप्लाई करेंगे। इसके बाद देखेंगे हम इनमें से किसको मल्टीप्लाई करने पर 504 आ सकता है, ठीक है। तो 8 से मल्टीप्लाई करने पर 504 आता है। तो आपको यही करना है, इसमें देखना है कि सबसे बड़ी संख्या हम कैसे बना सकते हैं, उसी प्रकार से आपका ये क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो इसके बारे में हम ज़्यादा तो बता नहीं सकते, बस लॉजिक आपको देखना है कैसे आप कैलकुलेट करते हो, कैसे आपका माइंड उस टाइम पे काम करता है, ठीक है। नाउ अब हम इसको देखते हैं। तो देखिए ये एक नंबर सीरीज का क्वेश्चन है, मिसिंग नंबर का। ये क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आता है और इसको करने के लिए आपको क्यूब याद होनी चाहिए, स्क्वायर याद होनी चाहिए, आपको लॉजिक आना चाहिए। आपको लॉजिक क्या आना चाहिए, सबसे पहले आपको इसका डिफरेंस देखना होता है इन नंबरों में, ठीक है। डिफरेंस से नहीं हो रहा तो दूसरा लॉजिक ट्राई करेंगे, स्क्वायर में कुछ प्लस करके ट्राई करेंगे, जिससे जिस लॉजिक से बनता है वो वो लॉजिक आप ट्राई करेंगे। जैसे इस क्वेश्चन में कौन सा लॉजिक लगा है, देखिए यहाँ पर लिखा है 2, 10, 30 और इसके बाद है 68। तो यहाँ कौन सा लॉजिक लग रहा है, तो इसमें देखिए इसमें लग रहा है 1 का क्यूब प्लस 1, ये होगा 2, ठीक है। इसके बाद हम करेंगे 2 का क्यूब प्लस 2, तो 2 का क्यूब होता है 8 प्लस 2 10, ठीक है। इसके बाद लग रहा है 3 का क्यूब होता है 27 प्लस 3 करेंगे तो 3 का क्यूब 27 प्लस 3 30, ठीक है। इसके बाद देखिए 4 का क्यूब कितना होता है 64 प्लस 4, तो 64 प्लस 4 कितना होगा 68। अब हमें नेक्स्ट चाहिए तो इसी लॉजिक के साथ करेंगे तो अब आएगा 5, 5 का क्यूब करेंगे और प्लस 5 करेंगे, कितना हो जाएगा 125 प्लस 5 130, ठीक है। ये हो जाएगा आंसर ऑप्शन नंबर बी। अब इस क्वेश्चन में हमने ऐसा लॉजिक क्यों लगा दिया, क्योंकि हमें देखने को मिल रहा है जो 10 है, 30 है, 68 है, ये क्यूब के आसपास ही है, मतलब जो नंबर के क्यूब होते हैं 1 2 3 4 के आसपास के नंबर हैं, मतलब क्यूब में कुछ प्लस या माइनस करके ये आंसर आ रहे हैं, ठीक है। कई बार ऐसा लॉजिक नहीं भी लगे, कई बार सिंपली uksssc पूछ लेता है। सबसे पहला काम ही हमारा ये होता है नंबर सीरीज को करने का। आप डिफरेंस देखिए पहले, मान लिया 2 5 8, ग्यारह और नेक्स्ट हमसे पूछा है, ठीक है। तो क्या हो रहा है यहाँ पर, यहाँ पर तीन प्लस हो रहा है, यहाँ पर भी तीन प्लस हो रहा है, फिर तीन प्लस हो रहा है, तो इसी लॉजिक को हम फॉलो करेंगे, ठीक है। तो आपको स्टार्टिंग से पता करना है कि कौन सा लॉजिक फॉलो कर रहा है, उसी लॉजिक से आप करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। कई बार ऑल्टरनेटिव लॉजिक भी लग जाता है कि इसका जो है इससे संबंध होगा और इस वाले का इससे संबंध होगा, ठीक है। फिर जो इसका जो है इससे होगा, फिर जो आंसर आएगा इसका फिर वो आपका उससे होगा, तो मतलब कि इस, इस वाले से होगा उसका संबंध, ठीक है। तो कई बार इस प्रकार का भी लॉजिक लगता है। तो इनफ आपके पास टाइम होता है, आप कर सकते हो इसको, कोई ज्यादा दिक्कत नहीं होती है नंबर सीरीज वाले में, और उतने टफ क्वेश्चन भी नहीं पूछता है uksssc, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको इन क्वेश्चन को हैंडल करना है। तो बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट देखिए कुछ एक इस टाइप का क्वेश्चन आता है, ये ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं होता, ये तो ईजी होते हैं, ठीक है। इसमें आपको बस असंगत ढूंढना होता है, ठीक है। जैसे सात का क्यूब होता है तीन सौ तैंतालीस, आठ का क्यूब यहाँ पर गलत है पाँच सौ बारह होता है, यही इसमें असंगत है, ठीक है। छः का तीन सौ दो सौ सोलह सही है, नौ का सही है, ठीक है। तो ये इस टाइप का क्वेश्चन आता है, ये बहुत ईजी क्वेश्चन होता है। एक इस टाइप का क्वेश्चन होता है, इसमें डिफिकल्टीज होती है ज़्यादातर, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन में आपको जो ब्लैंक दिए गए हैं यहाँ पर फिल करने होते हैं जो ऑप्शन आपको दिए गए हैं, ठीक है। अब ये देखिए इसमें भी सीक्वेंस का सिस्टम होता है, और सीक्वेंस चेक करने के लिए इसमें क्या होता है, जहाँ पर हमें सबसे ज़्यादा अल्फाबेट दिए जाते हैं तो वहीं पर हमें चेक करना होता है। लेकिन इसमें यहाँ पर हमें देखिए चार चार अल्फाबेट यहाँ पर दिए गए हैं सभी जगह, ठीक है। लेकिन एक सीक्वेंस हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है, तीन बार सी आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर भी तीन बार सी आया है, यहाँ पर भी तीन बार सी हमें लाना पड़ेगा, ठीक है। तो तीन बार सी लाने के लिए हमें यहाँ पर सी करना पड़ेगा। और एक और बात हमें पता चल रही है कि दो बार बी आने के बाद जो है दो सी आ रहे हैं, दो सी के बाद हमने एक सी लगाया, तीन सी हो गए, तो दो बार बी हमें यहाँ पर भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो बी बी सी सी ए होगा। अब देखिए ए के बाद क्या आना चाहिए, बी आना चाहिए, ठीक है, बी बी फिर सी सी। अब देखिए यहाँ से स्टार्टिंग क्या हो रही है, स्टार्टिंग कहाँ से हो रही है, ए बी बी से हो रही है, तो यहाँ पर हमारा ए होना चाहिए। तो क्या बन रहा है हमारा, बी बी ए सी, कौन सा है B B A C, option number D इसका सही जवाब है। तो इस प्रकार से आपको देखना है, जहाँ पर देखिए सबसे ज्यादा अल्फाबेट होंगे वहां पर चेक करना है, वहीं पर से आपको पता चल जाएगा कैसा ये बन रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कुछ इस टाइप का क्वेश्चन आता है डायरेक्शन वाला। डायरेक्शन वाले दो तीन प्रकार से आते हैं, मतलब कभी आपसे पूछ लेगा वो डायरेक्शन में कि इसकी दूरी बताओ, कभी पूछ लेगा इसकी दिशा बताओ किस दिशा में चल रहा है। सबसे पहले तो आपको दिशा का ज्ञान होना चाहिए, आप सही दिशा में चलनी चाहिए। अगर आपका डायरेक्शन ही गलत हो जाएगा तो आंसर भी आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन में देख लेते हैं, चार किलोमीटर उत्तर की ओर चलता है, यहाँ पर चार किलोमीटर उत्तर की ओर चला, ठीक है। फिर देखिए ये देखिए आपका ये डायरेक्शन होता है, ये आपका नॉर्थ हो गया, साउथ हो गया, ये वेस्ट हो गया, ये ईस्ट हो गया, ठीक है। फिर देखिए क्या करता है वो, पूर्व की ओर चलता है, ईस्ट की ओर चलता है छह किलोमीटर, ठीक है। फिर चलता है आपका ठीक उत्तर की ओर फिर से चार किलोमीटर। तो आपको दूरी पूछी है जो इसकी स्टार्टिंग पॉइंट है, यहाँ से जहां पहुंच गया है यहाँ तक की दूरी पूछी है। कई लोग क्या करते हैं इन सभी को ऐड कर देते हैं और चौदह उत्तर मार देंगे यहाँ पर, लेकिन ऐसा नहीं है भाई। देखिए फ्रेंड्स अब इसमें करेंगे कैसे हम, तो ये देखिए ये जो हमारी दूरी है ये छः किलोमीटर की है पूरी पूरी टोटल, ठीक है। इसको हम दो पार्ट हमने यहाँ पर काट दिया तो ये तीन किलोमीटर हो जाता है, यहाँ से तीन किलोमीटर ये है, तीन किलोमीटर ये है, ठीक है। ये ठीक बीस से इसका कटेगा, ठीक है, तीन किलोमीटर है ये। अब ये चार किलोमीटर है, ये तीन किलोमीटर है, तो इसको हम ए बी और इसको सी मानेंगे तो हमारी ये वाली दूरी आ जाएगी, ठीक है। इसको ए सी कहेंगे हम, ये दूरी आ जाएगी। यहाँ पर हम पाइथागोरस पर, प्रमेय लगाएंगे तो होगा कर्ण का स्क्वायर होगा हमारा A C square is equal to A B square plus B C square, मतलब ये होगा आपका लंब और ये होगा आधार, इसका स्क्वायर, ठीक है। तो देखिए ए बी स्क्वायर कितना होगा, चार का स्क्वायर सोलह और प्लस तीन का स्क्वायर नौ होगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ट्वेंटी फाइव ए सी स्क्वायर। तो स्क्वायर है ये इधर जाके रूट में हो जाएगा, तो इसका आंसर आ जाएगा फाइव, ठीक है। तो मतलब कि हमारा ए सी मतलब है पाँच है, यहाँ से इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक, ठीक है। तो टोटल कितना होगा ये, इन, इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा दस, तो इसका आंसर आएगा दस। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। तो ऐसे आपको पाइथागोरस प्रमेय लगाना है। कई बार क्या होगा, ऐसे चार किलोमीटर जाएगा, ऐसे छह किलोमीटर जाएगा, फिर ऐसे जाएगा चार किलोमीटर, फिर वापस आ जाएगा दस किलोमीटर। तो आप कई बार ये दूरी भी आपसे पूछ लेता है, इसमें पाइथागोरस नहीं लगेगा, सिंपली आप यहाँ से यहाँ की डिस्टेंस पता कर लोगे माइनस करके, ठीक है। तो इस टाइप से होता है। कई बार आपसे डायरेक्शन पूछ लेता है कि उत्तर की ओर गया फिर पश्चिम की ओर गया, अभी उसका मुंह किस ओर है, अभी किस ओर चल रहा है, इस टाइप का पूछ लेता है। तो ये भी इजी क्वेश्चन होता है, इसको भी आप कर लेते हो। लेकिन इस टाइप का जब इस टाइप का सिनेरियो बनता है तो इसमें आप पाइथागोरस प्रमेय लगा के कर सकते हो इस टाइप के क्वेश्चन को। नेक्स्ट देखिए एक क्वेश्चन इस प्रकार का पूछा जाता है, कौन लंबा है छोटा है वाला, ठीक है। देखिए इसमें लिखा है रोशन रीता से लंबा है। रोशन आपका देखिए ये आपका रोशन हो गया और ये साइन होता है आपका, आपका ग्रेटर देन का, तो रोहन आपका लंबा है किससे, रीता से, आर आई कर देते हैं इसको हम, ठीक है। उज्जवल रवि से लंबा है, तो यहाँ पर हमारा उज्जवल आ गया, ये लंबा किससे है, रवि से लंबा है, ठीक है। लेकिन उतना लंबा नहीं है जितना रीता है, तो Rita is greater than Ujjwal, ठीक है। तो हमारे यहाँ पर इस प्रकार से बन जाएगा ये उज्जवल और ये आ जाएगा हमारा रवि, ठीक है। तो इसमें पूछा है सबसे छोटा कौन सा है, सबसे छोटा कौन है, रवि है, लास्ट में जो आएगा, ठीक है, ये सबसे बड़ा है, फिर इसके बाद रीता है, फिर उज्जवल है, फिर रवि है, तो सबसे छोटा रवि है, ठीक है। तो आपको ऐसे चेक करके चलना है, सारे स्टेटमेंट को अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। थोड़ा आप गलत पढ़ दोगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। अब देखिए एक क्वेश्चन इस प्रकार का आता है, सिटिंग अरेंजमेंट होता है, पंक्ति वाला होता है, ठीक है। एक तो गोला वाला आता है, उसको हम कल करेंगे, ठीक है। इस प्रकार के वाले में क्या करना होता है, इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। सुरेश दाएं से पंद्रहवें एवं बाएं से सोलहवें स्थान पर है। जब आपसे एक ही व्यक्ति का दाएं से इतना और बाएं से इतना बोलेगा तो आपको क्या करना है, पहले तो कुल हमें निकालना है। कुल निकालने के लिए हम उसको पंद्रहवां स्थान उसका दाएं से है और बाएं से सोलह है, इसको ऐड कर देंगे, तो टोटल कितना हो जाएगा थर्टी वन। अब ये कुल है ये नहीं है कुल, क्योंकि हमने सुरेश को इसमें दो बार गिना है, एक बार यहाँ से गिना है दाएं से, एक बार बाएं से गिना है, तो इसमें से एक माइनस करेंगे, सुरेश तो एक ही आदमी है, एक ही बार गिनेंगे, तो इसको माइनस करने के बाद थर्टी आएगा। तो उस पंक्ति में टोटल कितने व्यक्ति हैं, थर्टी व्यक्ति हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन में क्या पूछा है, कितने व्यक्तियों और शामिल किया जाए कि संख्या पचास हो जाए, तो बीस व्यक्ति और शामिल करेंगे कितनी हो जाएगी, पचास संख्या हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। तो ये क्वेश्चन इस प्रकार के होते हैं और ज़्यादा टफ वाले नहीं पूछते हैं आपको, या टोटल पूछेगा या दो लोग उसमें डाल देगा, लेकिन जब दो बंदे डाल देता है तब हम माइनस नहीं करते, ठीक है। अगर एक ही बंदे को दो बार कहा जा रहा है, या दाएं से या बाएं से, ठीक है, या ऊपर से नीचे से, तब माइनस करते हैं, क्योंकि उसको हम दो बार गिन रहे हैं। टोटल निकालने का यही फॉर्मूला होता है, अगर पंक्ति में टोटल पूछता है m plus n minus one होता है, ठीक है, माइनस वन इसीलिए करते हैं, उसको हम दो बार गिनते हैं।
नेक्स्ट देखिए एक क्वेश्चन मिरर इमेज और वाटर इमेज से भी आ जाता है, ठीक है।
तो मिरर इमेज और वाटर इमेज से कभी कभी क्वेश्चन आता है। कल मैंने आपको घड़ी के बारे में बताया था कि क्लॉक में कैसे मिरर इमेज और वाटर इमेज निकालते हैं। अब देखिए अल्फ़ाबेट का कई बार मिरर या वाटर इमेज पूछ लेता है, कई बार कोई आपको फिगर दिया रहेगा उसका मिरर या वाटर इमेज पूछ लेता है। इसको आपको करने के लिए इसका कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि मिरर इमेज और वाटर इमेज कैसे निकाल। तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे मिरर इमेज की, ठीक है। तो मिरर इमेज निकालने के लिए जैसे हम यहाँ पे मिरर लगाते हैं एक, तो ये हमारा मिरर है। तो देखिए किसी भी फिगर के चार फेज होते हैं, एक हो गया उसका टॉप वाला फेज, एक उसका हो गया बॉटम वाला, और एक इसका हो गया लेफ्ट वाला, एक उसका हो गया राइट वाला, ठीक है। मिरर इमेज का कॉन्सेप्ट ये है कि टॉप और बॉटम वाले में कोई चेंजेस नहीं होते हैं, लेकिन जो लेफ्ट है वो राइट में चले जाता है और जो राइट है वो लेफ्ट में आ जाता है। किसमें? मिरर इमेज में, ठीक है। अगर हम यहाँ पर मिरर लगाते हैं, कोई भी यहाँ फिगर दिया गया है उस पर हम मिरर लगाएंगे तो टॉप और बॉटम में उसका कोई चेंज नहीं होगा, लेकिन लेफ्ट वाला उसका राइट में चले जाएगा और राइट वाला उसका लेफ्ट में आ जाएगा, ठीक है, ऐसा होता है। तो यहाँ पर जैसे एक क्वेश्चन मैंने आपको दिया है, ये इसमें मिरर इमेज हमें फाइंड आउट करना है। ई एक अल्फाबेट है, तो यहाँ पर देखिए इसका मिरर इमेज कैसे बनेगा, ई आपका यहाँ से बनेगा ऐसे करके, ठीक है, ऐसे ऐसे कैसे, क्योंकि देखिए इसका जो राइट वाला हिस्सा है ये लेफ्ट में चले गया और जो लेफ्ट वाला हिस्सा है ये राइट में आ गया, ठीक, ऐसे बनेगा। एन का बनेगा ऐसे, पेन चल नहीं रहा थोड़ा, एन का ऐसे बनेगा, ठीक है। इसका आई में कोई चेंजेस नहीं आएगा क्योंकि लेफ्ट राइट सेम ही है इसका। इसका जेड का देखिए, जेड यहाँ पर लेफ्ट में ऐसा है तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, ये जेड बनेगा ऐसे, ठीक है। ए में कोई चेंज नहीं आएगा, ए वैसे ही रहेगा जैसा है। जी देखिए, जी यहाँ से स्टार्ट होगा, यहाँ से करके ऐसे बनेगा जी करके, और ए ए सेम रहेगा, और एम देखिए, एम भी आपका सेम रहेगा क्योंकि लेफ्ट राइट दोनों सेम ही है। तो ये आपको कॉन्सेप्ट पकड़ना है मिरर इमेज में, दर्पण प्रतिबिंब में, ठीक है, कि लेफ्ट राइट चेंज हो जाएंगे और टॉप और बॉटम वही रहेगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं रहेंगे। लेकिन अगर आप वाटर इमेज बनाते हैं, अगर आपको वाटर इमेज पूछता है, जल प्रतिबिंब पूछता है, तो टॉप और बॉटम में चेंजेस आएंगे। टॉप और बॉटम जो है, ये टॉप वाला बॉटम में आ जाएगा और बॉटम वाला टॉप में चले जाएगा, चले जाएगा, ठीक है। और जो लेफ्ट और राइट है इसमें कोई चेंजेस नहीं होंगे, लेफ्ट राइट अपनी जगह पर रहेंगे स्थिर, लेकिन टॉप वाला नीचे आ जाएगा और बॉटम वाला ऊपर चले जाएगा। तो ये होगा उसका कॉन्सेप्ट, ठीक है। बस आपको एक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, मिरर इमेज में लेफ्ट का राइट चले जाता है, राइट का लेफ्ट आ जाता है, टॉप बॉटम में कुछ चेंजेस नहीं होते हैं। और जल प्रतिबिंब यानी वाटर इमेज में टॉप का नीचे आ जाता है, टॉप का बॉटम आ जाता है और बॉटम का टॉप में चले जाता है, ठीक है। और लेफ्ट राइट में कोई चेंजेस नहीं होते हैं। ये हमने अल्फाबेट का बताया है, ऐसे ही फिगर का भी होता है, कोई फिगर दिया रहेगा उसको भी आपको इसी कॉन्सेप्ट से करना है, ठीक है। तो ये है आपका मिरर इमेज और वाटर इमेज, कभी-कभी इससे भी एक क्वेश्चन बनता है। तो आज के इस वीडियो में इतने ही हम क्वेश्चन पढ़ेंगे। कल के वीडियो में हम पढ़ेंगे कैलेंडर को। कैलेंडर थोड़ा बड़ा टॉपिक है, एग्जाम से पहले उसको कर देंगे हम, ठीक है। कैलेंडर और आपका एक वेन डायग्राम से क्वेश्चन पूछा जाता है, उन दोनों को करेंगे, ठीक है। तो ये है इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.